तो चलिए गाइस, हम लोग ये एप्लीकेशन जो है पूरा स्क्रैच से डेवलप करेंगे, बट पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं एक डेमो से कि आपको पता होना चाहिए हम लोग क्या बना रहे हैं, ठीक है। तो ये है हमारा पूरा का पूरा एलएलएम एप्लीकेशन। जैसे आप देख रहे हैं हम लोग यहाँ पे जेमिनी यूज़ करने वाले हैं। मैं क्या करता हूँ, लेट्स से कि मैं अभी ब्रेकफास्ट कर रहा हूँ, तो उसके स्पेसिफिक रिलेटेड जो मेरे प्लेट का इमेज है with all the food items, मैं यहाँ जाके वो इमेज डाल देता हूँ। तो लेट्स से कि ये वाला इमेज डाला, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा, बहुत ही अच्छा खाना है, बहुत ही काफ़ी हेल्दी डाइट है। इसमें चिकन है, ब्रोकली है और बहुत सारे आइटम्स हैं, यहाँ पे आपको दिख जाएगा, वो खुद बता देगा। तो ये जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया, tell me the total calories, तो ये क्या स्पेसिफिकली करेगा एलएलएम ऐप। अब यहाँ पर देख रहे हैं रनिंग हो रहा है और ये आपको बता देगा कि यहाँ पे हम लोग क्या-क्या खाना खा रहे हैं। तो चिकन हो गया, ब्रोकली हो गया, क्योने हो गया, सीसम सीड्स हो गया, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी, लाइम हो गया, ऑरेंज सॉस हो गया। तो ये सारा calories का काउंट बता रहा है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं the total calories is 515 calories. The meal is healthy because it contains a good balance of protein, carbohydrates and vegetable. It is also low in saturated fat and cholesterol. जैसे मैंने बताया, जो भी खाना हम लोग खाते हैं proportionally it should be really good. Protein भी गुड क्वांटिटी में होना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट्स भी गुड, वेजिटेबल्स भी गुड। वेजिटेबल से क्या होगा, फाइबर ज़्यादा आता है, राइट। तो इससे क्या होगा कि आपको बहुत ही ज़्यादा एक्सटेंसिव नहीं खाना है, बट गुड प्रपोर्शन में खाना है, ठीक है। आप गुड प्रपोर्शन में भी आप बोल सकते हैं क्रिश सब कुछ ज़्यादा ही खा रहे हैं क्या, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। मैं बहुत सारे ऐसे इमेजेस डाउन किया हूँ, तो एक और हेल्दी डाइट का देखते हैं हम लोग। तो ये है कुछ हेल्दी पॉरिज बॉल, ठीक है। अब देखते हैं इसके बारे में क्या बोलते हैं, ठीक है, ये स्पेसिफिक एलएलएम ऐप। और उसके बाद मैं थोड़े इमेजेस भी आपको भी सिखाता हूँ जहाँ पे बहुत ही ख़राब डाइट बोला गया है इस एलएलएम ऐप के थ्रू, ठीक है। तो responses, the nutrition facts, oat meal 300 calories, ये सारा calories हो गया। तो ये खाना में जो आपको दिख रहा है ये बेसिकली है आपका 780 calories. This is a healthy breakfast opinion. It is high in fiber and protein which will help you feel full and satisfied. It is a good source of vitamin, minerals and antioxidants. This is also really good. चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। अब ये एप्लीकेशन हम पूरा का पूरा बनाने वाले हैं। अब मैं आपको एक इमेज दिखा देता हूं जो ये वाला है, ठीक है। अब इसमें आप देख पा रहे हैं कि नॉन वेज वेज सारे आइटम्स हैं, ठीक है। और इसमें हम लोग यूजुअली बहुत सारे इंडियंस जो हम लोग हैं, राइट, मेरे दोस्त लोग को भी देखा हूँ, इतना तो हम लोग ईजिली लंच कर ही लेते हैं, ठीक है। तो रिस्पॉन्स यहाँ पे देखिए, राइस 200 100 टोटल यहाँ पे जो दिख रहा है yogurt, papad, beans curry, fish curry के साथ ये है 950 calories. The food is healthy as it contains a variety of food items from different food groups. It is also low in calories and fats. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं rice proportionally, chicken proportionally, fish होगा ये शायद, फिश प्रोपोर्शनली, और सारे जो आइटम्स हैं यहाँ प्रोपोर्शनली, और यहाँ वेजिटेबल्स भी काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है। चलिए एक और देखते हैं।
यहाँ पर ये वाला क्लिक करता हूँ। चलिए अब यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंसिव है देखा इस देखिएगा इधर सब चिकन विकन बहुत सारे चीज़ है, और यहाँ भी एक चिकन आइटम दिख रहा है, इतना बिरयानी बिरयानी यहाँ पे इतना ज़्यादा दिख रहा है। चलिए इसको भी हम लोग देख लेते हैं। अब ये एटलीस्ट आपको बता देगा कि भाई ये खाना आपको बहुत ही कम ही खाना चाहिए, ज़्यादा नहीं। दो अंडे भी है वहाँ पे, <laughs> आप अंडे भी देख पा रहे हैं। तो चिकन बिरयानी आपको यहाँ पर दिख रहा है 450 calories, मटन करी, ये सारा चीज़ हो गया 1500 calories. The meal is high in calories and fat, it is not a healthy meal, इतना आपको स्पेसिफिकली बोल रहा है, ठीक है। तो ये था थोड़े एग्जाम्पल्स। अब जाके हम लोग अपना एप्लीकेशन डेवलप करेंगे। मैंने आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स तो दिखाई दिए हैं। अब पहले हम लोग स्टेप बाय स्टेप जाएंगे इस सारे एप्लीकेशन को कैसे बनाते हैं यूजिंग Google Gemini Pro. तो पहली बात, मैं जाके अपना टर्मिनल खोलूंगा और टर्मिनल में जाके अपना पहली बात तो हम लोग करेंगे एक इन्वायरमेंट इंस्टॉल, राइट। तो हम लोग आप एक इन्वायरमेंट बना देंगे। इन्वायरमेंट बनाने का तीन तरीके होता है, एक कॉन्डा होता है, एक पाइथन से भी होता है, एक वर्चुअल ई एन वी के साथ भी होता है। मैं यहाँ पे स्पेसिफिकली कॉन्डा यूज़ करूँगा क्योंकि मुझे I think कॉन्डा से बहुत ही ईजिली आपका इन्वायरमेंट बन सकता है। तो उसका कमांड क्या है, कॉन्डा क्रिएट माइनस पी आपका V N V environment, Python का वर्जन कौन सा चाहिए, मैं यहाँ पे three point one point O, three point one zero ले लूँगा और यहाँ पे डाल दूंगा वाई, ठीक है। तो यहाँ पे अब आपका एनवायरनमेंट बन जाएगा क्विकली। और जैसे ये एनवायरनमेंट बनेगा तब तक के लिए हम लोग क्या करेंगे, थोड़े फाइल्स बना देंगे। जैसे हो गया हमारा requirements dot T X T file, उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट वाला फाइल होगा इसमें वो होगा dot E N V file. और requirement dot T X T में इसलिए हम लोग स्पेसिफिकली यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमको कौन कौन सा लाइब्रेरीज इंस्टॉल करना है उसके हिसाब से हम लोग यहाँ पे वो लिखेंगे। डॉट ई एन वी में हम लोग Google Gemini Pro, Google Gemini Pro का ए पी आई यूज़ करेंगे। तो अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाके ना क्विकली हम लोग जाते हैं maker suite dot Google dot com slash A P I की, और यहाँ से आपको ये पर्टिकुलर यू आर एल से Google Gemini Pro का ए पी आई बनाना है। तो आप क्लिक कर सकते हैं create A P I key in this new project. जैसे आप क्लिक करेंगे आपका ए पी आई की दिखेगा। तो जैसे आपका ए पी आई की बनता है, मैंने ऑलरेडी ये ए पी आई की बनाया है सो that मैं फिर से आप नहीं बनाऊंगा। यहाँ पे जाके मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ इस फॉर्मेट में। तो Google underscore A P I underscore key is equal to this particular A P I key, ठीक है। तो ये हम लोग सेव कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारा कॉन्डा इन्वायरमेंट भी बन गया है। अब यहाँ पे आप देख पाएंगे ये V E N V environment folder बन गया है आपका, ठीक है। अब क्यों इन्वायरमेंट हम लोग अलग-अलग बनाते हैं, क्योंकि देखिए हर एक प्रोजेक्ट में डिफरेंट डिफरेंट लाइब्रेरीज के रिक्वायरमेंट होते हैं। तो आपको स्पेसिफिकली हर एक प्रोजेक्ट के लिए एक अलग-अलग इन्वायरमेंट बनाना पड़ेगा so that we only install the necessary required libraries, ठीक है। अब हम लोग करेंगे कॉन्डा एक्टिवेट वी एन वी, क्योंकि हमको अब जाके इस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में जो जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो सारे इंस्टॉल करने पड़ेंगे। बट उससे पहले अब मैं ये requirement dot T X T file में जाके कौन कौन सा लाइब्रेरीज हमको चाहिए वो सारे चीज़ हम यहाँ इंस्टॉल करेंगे।
जैसे हो गया हमारा Streamlit, py P D F two, Google dot generative A I, Python dash dot E N V, ठीक है। तो ये सारे लाइब्रेरीज हम लोग स्पेसिफिकली यूज़ करेंगे। पाई पी डी एफ टू भी नहीं चाहिए क्योंकि हम लोग सीधा इमेजेस के साथ खेल रहे होंगे, ठीक है। तो ये हो गया। अब क्या करेंगे हम लोग जाके नेक्स्ट स्टेप जो होगा मेरा वो बोलेंगे हम pip install minus R requirement dot T X T. अब ये जो requirement dot T X T हम लोग इंस्टॉल करना है, इसका मतलब जो भी ये लाइब्रेरीज हैं ये स्पेसिफिक V N V environment में इंस्टॉल हो रहा है। काफ़ी ज़्यादा सिंपल, काफ़ी ज़्यादा ईजी अभी तक, और ये सारा स्टेप्स हम लोग ने देख लिए हैं, राइट। अब डॉट ई एन वी में हमारा गूगल का ए पी आई की भी डाल दी है। अब वही ए पी आई की हम लोग लोड करेंगे उस स्पेसिफिक एनवायरनमेंट वेरिएबल से using this particular library Python dot E N V, ठीक है, परफेक्ट। अब जाते हैं, खोलते हैं यहाँ पे एक नया फाइल, ठीक है। जब तक वो इंस्टॉलमेंट हो रहा है तो हम लोग जाके ऐप डॉट पी वाई खोल लेते हैं, ठीक है। तो अभी तक परफेक्ट सब कुछ सही चल रहा है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। हम लोग ने पूरा का पूरा इंस्टॉल भी कर दिए हैं, सारा चीज़ कर दिए हैं। और एज इंटरनेट स्पीड आपका इंस्टॉलेशन डिपेंड कर सकता है कि कितना टाइम लगेगा, क्योंकि at the end of the day हम लोग स्पेसिफिक पैकेजेस, लाइब्रेरीज इंस्टॉल कर रहे हैं by using pip install, right. तो इंटरनेट की ज़रूरत तो होगी ही इस केस में। तो चलिए अब हमारा कोडिंग स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। जब तक आपका इंस्टॉलेशन हो रहा है, इंस्टॉलेशन होने दीजिए, तब तक के लिए हम लोग अपना app dot P Y coding करेंगे। जैसे मैंने बताया था, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको क्या-क्या बनाना है, एक इमेज डालने का ऑप्शन, एक इमेज डिस्प्ले करने का ऑप्शन, और जब हम tell me about the total calories basically hit करेंगे तो ये क्या होना चाहिए, ये जाके हमारा Google Gemini Pro API, Vision API से इंटरैक्ट करके एक स्पेसिफिक इनपुट प्रॉम्प्ट हम लोग देंगे, उस प्रॉम्प्ट के हिसाब से एक रिस्पॉन्स आएगा और रिस्पॉन्स का फॉर्मेट कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है। तो ये सारा चीज़ हम लोग बेसिकली करने वाले हैं। तो quickly let's go ahead and start our coding. तब तक ले लगता है मेरे को इंस्टॉलेशन तो हो गया है, ठीक है। अब ऐप डॉट पी वाई में हम लोग अपना कोडिंग स्टार्ट कर देंगे। अब इसके लिए पहली बात तो हम लोग थोड़े लाइब्रेरीज इंस्टॉल कर देते हैं। क्विकली मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दूंगा, जैसे import Streamlit as S T, Google dot generative A I as gen A I, import O S, ये तीन लाइब्रेरी चाहिए होगा। उसके अलावा हमको एक और लाइब्रेरी चाहिए जिसको हम लोग बोलते हैं dot E N V, import load underscore dot E N V. अब ये load underscore dot E N V क्यों यूज़ करते हैं हम लोग, ये बेसिकली हमारा सारा environment variable, load all the environment variables के लिए हम, हम लोग बेसिकली सारे एनवायरनमेंट वेरिएबल्स को लोड कर पाए। अभी फिलवक्त के लिए हम लोग ने एक एनवायरनमेंट वेरिएबल बनाया है, तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे इस स्पेसिफिक फंक्शन को लोड कर रहे हैं। परफेक्ट।
अब जो नेक्स्ट चीज़ है इसमें हम लोग बेसिकली करेंगे gen A I dot configure. अब कॉन्फ़िगर इसलिए हम लोग कर रहे हैं क्योंकि हम लोगों को ए पी आई की जो है वो यहाँ पे लोड करना पड़ेगा, ठीक है, तभी हम लोग इसको यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं A P I underscore key is equal to O S dot get E N V and this with respect to my Google underscore A P I underscore key. Perfect. तो इसका मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, ये ए पी आई की जो है हम लोग यहाँ से कॉल करेंगे और यही नाम सेम होना चाहिए with respect to this what we are basically calling, ठीक। तो चलिए गाइज अब हम लोग अपना क्या करते हैं कि एक फंक्शन लिखेंगे जो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गेट जेमिनी अंडरस्कोर रिस्पॉन्स, और यहाँ पे जो होगा मेरा इनपुट होगा, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, हम लोग जो यहाँ पे स्पेसिफिकली गेट जेमिनी रिस्पॉन्स लिख रहे हैं, यहाँ पे हम लोग देंगे एक इनपुट कॉमा एक इमेज, ठीक है। अब ये इमेज और इनपुट को देख के हम लोगों को एक स्पेसिफिक रिस्पॉन्स देना चाहिए कि भाई वो इमेज में क्या-क्या फूड आइटम्स आपको दिख रहे हैं और उसके calories कितने हैं, वो सारा काम आपका गूगल जेमिनी स्पेसिफिकली कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं model is equal to gen A I dot generative model, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग कॉल करेंगे। अब देखिए सिंस हम लोग इमेजेस के साथ खेल रहे हैं तो यहाँ पे आपको यूज करना पड़ेगा Gemini Pro Vision, राइट, ये आपको स्पेसिफिकली यूज करना पड़ेगा। उसके बाद हम लोग लिखेंगे response is equal to model dot generate underscore content, और यहाँ पे दो चीज देना पड़ेगा, जो इनपुट है, जो यहाँ पे इनपुट है हम लोग इसको प्रॉम्प्ट भी कंसिडर कर सकते हैं, डिफॉल्ट प्रॉम्प्ट, कैसे गूगल जेमिनी को बेसिकली एक्ट करना है, ठीक है। तो यह फर्स्ट जाएगा इनपुट प्रॉम्प्ट मेरा, अ, फर्स्ट पैरामीटर, और दूसरा पैरामीटर जो जाएगा इमेज ऑफ जीरो। हम लोग जब इमेज का इंफॉर्मेशन निकाल रहे हैं ना, तो इमेज का इंफॉर्मेशन बेसिकली हमारे लिस्ट के फॉर्मेट में, तो जो भी पहला इमेज होगा हम लोग यहाँ स्पेसिफिकली देंगे, ठीक है। अब फाइनली हम लोग रिटर्न कर देंगे अपना रिस्पॉन्स डॉट टेक्स्ट। ये हो गया मेरा पूरा का पूरा जो मेरा गूगल जेमिनी बेसिक करेगा। यहाँ पे क्या लेगा, इमेज का इंफॉर्मेशन, ठीक है, इमेज का इंफॉर्मेशन, और उस इमेज के इंफॉर्मेशन के हिसाब से क्या-क्या, अ, इनपुट प्रॉम्प्ट के हिसाब से जो भी वो इमेज में उसको फाइंडिंग्स मिल रहा है यूजिंग this Gemini Pro Vision, वो सारा चीज़ हम लोगों को रिटर्न करेगा। तो बेसिकली क्या होगा कि इमेज में देखेगा वो इमेज में क्या-क्या ऑब्जेक्ट्स दिख रहे हैं, उसके calories कितने हैं और उसका समरी कितना है, वो सारा चीज़ ये वाला फंक्शन रिटर्न कर देगा। अब सेकेंड वाला चीज़ जो है, हम लोग एक और फंक्शन बनाएंगे जिसको हम लोग बोलते हैं इनपुट इमेज सेटअप। अब देखिए जो फर्स्ट स्टेप है, और ये वाला कोड मैंने अपने आप चैट जीपीटी से निकाला है, तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम लोग, देखिए ये फर्स्ट वाला, ये नेक्स्ट वाला फंक्शन है, इसमें हम लोग इनपुट इमेज सेटअप, जैसे हम लोग एक फाइल अपलोड किए, एक इमेज को अपलोड किए, वो इमेज से हम लोगों को इंटरनल डिटेल्स वैल्यूज निकालना है, ठीक है। Read the file into bytes, जैसे हम लोग गेट वैल्यूज करेंगे तो उसका बाइट्स का डेटा मिलेगा, और हम लोग बेसिकली उसको एक ऐसे टाइप में डाल देंगे, एक इमेज पार्ट्स के टाइप में डाल देंगे जिसमें माइम टाइप होगा, इसका टाइप क्या है जेपीजी, और इसका डेटा जो है वो है अपना डेटा जो यहाँ पे बाइट्स के फॉर्मेट में निकल रहा है। तो जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है एप्लीकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए, देखिए पहले हम लोग ने इमेज अपलोड किया, ठीक है, इमेज जैसे हम लोग ने अपलोड किया वो इमेज से बाइट्स निकाले और ये फॉर्मेट में चेंज किए, क्योंकि जब गूगल जेमिनी जो रहता है वो एक्सपेक्ट करता है कि इस फॉर्मेट में उसको डेटा मिले, राइट। तो ये वाला जो फॉर्मेट है इसमें क्या क्या है, दो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, एक है माइम टाइप जो आपका इमेज का टाइप जेपीजी बता रहा है, और सेकंड जो है वो है डेटा जहां पे बाइट्स अंडरस्कोर डेटा बता रहा है। तो ये इमेज पार्ट ये स्पेसिफिकली रिटर्न कर देगा, ठीक है, रिटर्न कर देगा। उसके बाद जब ये इमेज पार्ट मिलता है, हम लोग नेक्स्ट स्टेप जो बोले करेंगे वो गूगल जेमिनी रिस्पॉन्स में भेजेंगे, वही इमेज हम यहां पर भेज रहे हैं, राइट। और उसके बाद हमको पता चलेगा ठीक है इमेज में कितना calories, तो ये सारा चीज़ है, ठीक है। तो ये वाला फंक्शन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कुछ नहीं कर रहा है, एक इमेज को ले रहा है, उसको बाइट्स में कन्वर्ट कर रहा है और इस फॉर्मेट में रिटर्न कर रहा है, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग जाके अपना स्ट्रीमलेट को इनिशियलाइज करने, क्योंकि हम लोग एक वेब एप्लीकेशन इसमें यूज करेंगे जिसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रीमलेट। अब इनिशियलाइज द स्ट्रीमलेट ऐप, यहाँ पे हम लोग जेमिनी हेल्थ ऐप लिख दिए हैं, एच टी डॉट हेडर लिख दिए हैं। अब दो तीन चीज़ इसमें हम लोग स्पेसिफिकली करेंगे। एक है अपलोडेड फाइल, मैं क्विकली कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, ये सारा कोड मैंने चैट जीपीटी से लिखा है, बहुत ही सिंपल है, गूगल बार्ड से भी आप लिख सकते हैं। यहाँ पे हम एक वेरिएबल बना रहे हैं अपलोडेड फाइल, यहाँ पे हम लोग बोल रहे हैं choose an image, type JPG, JPG, PNG, इतना ही इमेज आ पाएगा, ठीक है, दूसरे इमेजेस अलाउड नहीं है। उसके बाद if uploaded file is not none, तो यहाँ पे हमारा इमेज दिख जाएगा, इमेज डॉट ओपन, वहीं नीचे इमेज दिख जाएगा, just to make sure that कुछ एडिशनल अच्छा चीज हम लोग दिखाएं। उसके बाद हम लोग एक सबमिट बटन भी दबा देंगे। यहाँ पे सबमिट बटन हम लोग ने बना दिया है। I am saying that tell me about the total calories, okay, tell me about the total calories, tell me about the, tell me tell me about the total calories, ठीक है। तो फूड का टोटल calories हम लोग देख रहे हैं। अब देखिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, यहाँ गुड गेट जेमिनी रिस्पॉन्स में दो इंफॉर्मेशन हम लोग दे रहे हैं, एक इनपुट प्रॉम्प्ट एक इमेज। इमेज तो आपको पता चल गया यहां से आ रहा है, बट ये इनपुट प्रॉम्प्ट कहां से आया है, ठीक है। तो इनपुट प्रॉम्प्ट हम लोग स्पेसिफिकली बनाते हैं और ये इनपुट प्रॉम्प्ट बेसिकली बोलता है how should the Google Gemini Pro Vision should react like और शुड एक्ट लाइक। तो इसके लिए हम लोग एक इनपुट प्रॉम्प्ट मैं यहां पे आपको लिख के दिखाता हूं, ठीक है। अब देखिए ये है आपका इनपुट प्रॉम्प्ट।
You are an expert in nutritionist, which where you need to see the food items from the image and calculate the total calories. Also provide the details of every food item with calorie intake in the below format. In below format. ठीक है, item 1 number of calories, item 2 number of calories, item 3. Finally, you can also mention whether the food is healthy or not based on the, अब इतना ही बोल देता हूं, चलिए। Finally you can also mention whether the food is healthy और नॉट। तो इतना सिंपल सा इनपुट प्रॉम्प्ट हम लोग इस तरीके से एक्ट करने बोल रहे हैं Google Gemini Pro Vision को, ठीक है। अब देखिए क्या इसका रिजल्ट काफी बढ़िया होगा गाइस, ठीक है। और फाइनली हम लोग क्या करेंगे, कभी भी कोई सबमिट बटन क्लिक्ड हो, ठीक है, तो यहां पे मैं लिख देता हूं if submit button is clicked, तो पहले क्या होगा, हमारा जो इमेज डेटा है वो निकलेगा और उसके लिए हम लोग यूज करेंगे इनपुट इमेज सेटअप, ठीक है। और यहां पे हम लोग जो डालेंगे वो होगा अपना अपलोडेड फाइल, ठीक है। अब यहां से हमारा इनपुट डेटा, इमेज डेटा तो मिल गया, ठीक है। जो नेक्स्ट फंक्शन होगा वो होगा अपना गेट जेमिनी रिस्पॉन्स। उसमें जो फर्स्ट पैरामीटर है वो होगा ये इनपुट प्रॉम्प्ट, तो इनपुट प्रॉम्प्ट यहां पे दे देता हूं। सेकंड पैरामीटर जो होगा वो होगा मेरा इमेज, राइट। तो ये दो हो गया, सॉरी इमेज अंडरस्कोर डेटा, तो ये दो इंफॉर्मेशन चले गया, ठीक है। अब फाइनली हमारा यहाँ पे मिल जाता है रिस्पॉन्स। अब यही रिस्पॉन्स को हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं एस टी डॉट हेडर, ठीक है, और यहाँ पे लिख दूंगा the response is, the response is, और उसके बाद यहाँ पे लिख दूंगा S T dot write, S T dot write, और जो हमारा रिस्पॉन्स है वो हम लोग डिस्प्ले कर देंगे। देखिए बहुत ही सिंपल, दो फंक्शन, एक है अपना जेमिनी से जो रिस्पॉन्स आ रहा है, एक है अपना जो इमेज डेटा का रिस्पॉन्स आ रहा है, और एक है जो स्ट्रीमलिट ऐप है, ठीक है। और फाइनली हम लोग जो इनपुट प्रॉम्प्ट हम लोग बना रहे हैं, ठीक है। इतना ही सिंपल है गाइस, ठीक है। तो चलिए अब जाके रन करते हैं इसको, सारा चीज देखते हैं whether it is working fine और नॉट। तो यहाँ पे क्विकली हम लोग इसको कर देंगे और लिख देंगे Streamlit run app dot P Y. Quickly let's see whether everything will work fine और नॉट, ठीक है। तो ये हो गया मेरा हेल्थ ऐप। अब यहाँ पे हम ब्राउज करके देखेंगे, बढ़िया वाला हेल्दी मील देते हैं। Name image is not defined, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे मेरा एक लाइब्रेरी मिसिंग है, let's see which is that library, import image, ठीक है, import image as, sorry, from P I L import image, ठीक है, डन। अब देखते हैं सब रीरन हो जाएगा लग रहा है। तो ये मेरा आ गया इमेज अपलोड। अब देखते हैं tell me about the total calories करते हैं। अब देखते हैं कि सही आ रहा है कि नहीं सारा चीज़। And it should be able to give us all the exact values. और इससे लेट्स से कि ये मेरा ब्रेकफास्ट है, कि ये ब्रेकफास्ट का मैंने फोटो दिया, name response is not defined. देखते हैं कहाँ पर ये इशू आ रहा है। Return response, response, okay, copy कर देता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। स्पेलिंग मिस्टेक था, कोई प्रॉब्लम नहीं है गाइस, हम लोग हार नहीं मानेंगे, एरर से तो हम डरते ही नहीं है। बहुत ही सिंपल तरीके से सारा चीज़ जो आएगा आएगा हमारे सामने। अब देखते हैं tell me about the total calories. फिर से नेम लाइन नंबर 67, चलिए वही मेरे को लग रहा है स्पेलिंग मिस्टेक्स है। द रिस्पॉन्स इज, ये वाला रिस्पॉन्स सेम मिस्टेक हम लोग ने किया था। अब मैं रीरन करता हूँ, आप फाइनली रन हो जाना चाहिए, ठीक है। तो परफेक्ट, देखते हैं आएगा कि नहीं हमारा पूरा का पूरा सोल्यूशन। देन यहाँ पर देखिए orange chicken 450 calories, broccoli 40, quinoa 220 calories, total calories. So the meal is healthy because of good balance of protein, carbohydrates, this this this. बहुत ही परफेक्टली सारा चीज़ मिल रहा है। दूसरे इमेजेस के हिसाब से देखते हैं, हेल्दी बॉल प्रोज ये वाला देख लेते हैं। अगर यहाँ tell me about the calories बोल दूँ तो I think it is working actually fine. तो अब आप अपने लोग का खाना जो आप लोग खाते हैं, whether you are eating a healthy diet और नॉट, ये पता लगाने के लिए आप स्पेसिफिकली एल एल एम ऐप अपने हिसाब से बनाइए। तो ये रहा food items, 863 calories, the meal is healthy option, it contains both fibre and protein. This is all the information that you have. मैं सारा का सारा मटेरियल्स, uh, github link में दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाइए देखिए और अपने हिसाब से इंप्लीमेंट करिए। And yes, this was it from my side. I will see you in the next video. Have a great day. Thank you one all, bye bye, take care.